1 प्लस, 2 प्लस, 4 प्लस, 8 प्लस, 16 and so on ऐसे ही करते करते हैं अगर हम सभी नंबर को एड़ करें तो कितना होगा जहां हार एक नंबर अपने पिछले नंबर का डबल है तो इन सभी का सम कितना होना चाहिए पहली बार देखने में तो ऐसा लगता है कि सभी का सम इन्फानाइट होना चाहिए पर असल में ऐसा है क्या So, let's begin हमें बता है अगर हम किसी भी नंबर को 1 से मंटिप्लाइ करें तो result सेम आता है जैसे 5 मंटिप्लाइब 1 is equal to 5 9 मंटिप्लाइब 1 is equal to 9 तो हम इसको इस तरह लिख सकते है 1 प्लस 2 प्लस 4 प्लस 8 प्लस 16 and so on is equal to 1 multiply by 1 प्लस 2 प्लस 4 प्लस 8 प्लस 16 and so on और 1 को हम 2 माइनस 1 लिख सकते है क्योंकि 2 माइनस 1 is equal to 1 तो इस हिसाब से 1 प्लस 2 प्लस 4 प्लस 8 प्लस 16 and so on is equal to 2 माइनस 1 multiply by 1 plus 2 plus 4 plus 8 plus 16 and so on. अगर हम right hand side को solve करें तो 2 multiply by 1 is 2, 2 multiply by 2 is 4, 2 multiply by 4 is 8, 2 multiply by 8 is 16 and so on. minus 1 multiply by 1 is minus 1, minus 1 multiply by 2 is minus 2, minus 1 multiply by 4 is minus 4, minus 1 multiply by 8 is minus 8, minus 1 multiply by 16 is minus 16 and so on. अगर हम इसको और आगे solve करें तो 2 से minus 2 cancel out हुजएगा, plus 4 से minus 4, plus 8 से minus 8, plus 16 से minus 16 and so on. और ऐसे ही करते करते सबी number cancel out हुजएगे, बचेगा तो सिर्फ minus 1. So 1 plus 2 plus 4 plus 8 plus 16 and so on is nothing but minus 1. अगर हम जानना चाहते हो कि आप 1100 decibel की sound से, कैसे एक black hole create कर सकते हो, जो इस पूरी universe को destroy कर दे, इसके लिए left वाली वीडियो देखें, और ऐसे ही मज़दा content के लिए subscribe करें, हम 100 subscriber के बहुत close हैं, करवादो यार, I hope you like this video, बई बाई!